प्रिय विद्यार्थियों डीएसएस ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है। मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Sarita Singh आज आप लोगों को बाल राम कथा में अध्याय दो, जंगल और जनकपुर को पढ़ेंगे। जैसा कि हमने अवधपुरी में राम में पढ़े थे कि जब विश्वामित्र अयोध्या जाते हैं और वहाँ राम को राजा दशरथ से मांगते हैं अपना अनुष्ठान पूरा करने के लिए, क्योंकि उस अनुष्ठान में दो राक्षस बाधा उत्पन्न करते हैं, इसके लिए राजा दशरथ तैयार नहीं होते हैं। राजा दशरथ राम को देने के लिए तैयार नहीं होते हैं, लेकिन मुनि वशिष्ठ के समझाने पर वह तैयार हो जाते हैं। उसके बाद वह महर्षि विश्वामित्र से आग्रह करते हैं कि वे उनके छोटे पुत्र लक्ष्मण को भी राम के साथ ले जाएँ। महर्षि इसके लिए तैयार हो जाते हैं। इसके बाद दोनों भाई राम और लक्ष्मण महर्षि के साथ सिद्धा आश्रम जाने के लिए निकलते हैं। सिद्धा आश्रम महर्षि विश्वामित्र के आश्रम का नाम था, जहां वो अपना अनुष्ठान पूरा कर रहे थे। वो अयोध्या से सिद्धा आश्रम जाने के लिए दोनों भाई निकलते हैं। आज हम इसके आगे की कहानी को पढ़ेंगे। जंगल और जनकपुर। राजमहल से निकलकर महर्षि विश्वामित्र सरयू नदी की ओर बढ़े। दोनों राजकुमार साथ थे। उन्हें नदी पार करनी थी आश्रम पहुँचने के लिए। विश्वामित्र ने अयोध्या के निकट नदी पार नहीं की। दूर तक सरयू के किनारे किनारे चलते रहे, दक्षिणी तट पर, उसी तट पर जिस पर अयोध्या नगरी थी। दोनों राजकुमारों को लेकर, राम और लक्ष्मण को लेकर महर्षि विश्वामित्र राजमहल से निकलकर सरयू नदी की ओर बढ़े। उन्हें नदी पार करनी थी, कहाँ? अपने आश्रम पहुँचने के लिए। लेकिन उन्होंने अयोध्या के पास नदी को पार नहीं किया। वह सरयू के किनारे किनारे चलते रहे दक्षिणी तट पर, यानी दक्षिणी दिशा की ओर, उसी तट पर जिस पर अयोध्या नगरी बसी हुई थी। तो यहाँ पे बेटा प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे कि अयोध्या नगरी किस नदी के किनारे बसी हुई है, तो आप लोग क्या बताएंगे? सरयू नदी के किनारे। वे चलते रहे नदी के घुमाव के साथ साथ। राजमहल पीछे छूट गया, उसकी आखिरी बस्ती भी निकल गई। चलते चलते एक तीखा मोड़ आया तो सब कुछ दृष्टि से ओझल हो गया। वे दोनों राजकुमारों के साथ चलते रहे नदी के घुमाव के साथ साथ, अर्थात नदी जैसे जैसे घुमा हुआ था वैसे वैसे वे उसके किनारे किनारे चलते रहे। इस तरह से राजमहल क्या हो गया? बहुत पीछे छूट गया। जो अयोध्या की आखिरी बस्ती थी वो भी क्या हो गई? पीछे निकल गई। चलते चलते एक ऐसा मोड़ आया जहाँ से सब कुछ क्या हो गया? दृष्टि से ओझल, मतलब कुछ भी वहाँ से दिखाई नहीं दिया। अयोध्या नगरी बहुत पीछे ही छूट गई।
राम और लक्ष्मण ने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनकी नज़र सामने थी, महर्षि विश्वामित्र के सधे कदमों की ओर। सूरज की चमक धीमी पड़ने लगी। शाम होने को आई। राजकुमारों के चेहरों पर थकान का कोई चिन्ह नहीं था, उत्साह था। वे दिन भर पैदल चले थे और चलने को तैयार थे। राम और लक्ष्मण एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वे जैसे जैसे महर्षि चलते थे, सिर्फ उनके सधे कदमों के मतलब उनके सिर्फ कदमों को ध्यान देते थे और उनके पीछे पीछे चलते जाते थे। उन्होंने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इसके बाद सूरज की चमक क्या हो गई, धीमे पड़ने लगी। अब शाम हो गया और दोनों राजकुमारों के चेहरे पर कोई भी थकान का क्या था, चिन्ह नहीं था। उन्हें थकान बिल्कुल महसूस नहीं हुआ। उनके अंदर अभी भी उत्साह था। वह दिन भर पैदल चले थे, लेकिन अभी भी पैदल चलने को तैयार थे। महर्षि अचानक रुके। उन्होंने आसमान पर दृष्टि डाली। चिड़ियों के झुंड अपने बसेरे की ओर लौट रहे थे। आसमान मटमैला लाल हो गया था। चरवाहे लौट रहे थे। गायों के पैर से उठती धूल में आधे छिपे हुए। तब तक महर्षि अचानक रुके तो देखा शाम हो रहा है। चिड़िया भी अपने बसेरे की ओर क्या हो रही हैं, लौट रही हैं और आसमान भी क्या है, मटमैला लाल हो गया। जब भी देखते हैं बेटा शाम होता है तो सूरज जब भी अस्त होता है तो वो क्या होता है, पश्चिम दिशा में क्या होता है, वो मटमैला, उस समय सूर्य की रोशनी किस तरह से हो जाती है, तो मटमैला लाल रंग की दिखने लगती है। और जो चरवाहे अर्थात जो गायों को चराते हैं तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, चरवाहे। वो भी अपनी गायों को चरा चरा कर अपने घर की तरफ वापस लौट रहे थे। और जो गाय थी उनके पैर में भी क्या है, धूल आधा लगा हुआ था। हम आज रात नदी तट पर ही विश्राम करेंगे, महर्षि ने पीछे मुड़ते हुए कहा। दोनों राजकुमारों के चेहरे के भाव देखते हुए विश्वामित्र हल्का सा मुस्कुराए। राम के निकट आते हुए उन्होंने कहा, मैं तुम दोनों को कुछ विद्याएँ सिखाना चाहता हूँ। इन्हें सीखने के बाद कोई तुम पर प्रहार नहीं कर सकेगा, उस समय भी नहीं जब तुम नींद में रहो। उसके बाद महर्षि ने पीछे मुड़ते हुए दोनों राजकुमारों से कहा कि हम आज यहीं विश्राम करेंगे। उसके बाद उनके जब चेहरे के भावों को देखा कि अभी भी इनके चेहरे पर कोई थकान नहीं है, अभी भी इनके अंदर उत्साह है चलने की, तो वे हल्का सा मुस्कुराए और बोले कि मैं आज यहीं विश्राम करूँगा। उसके बाद वह राम के पास आते हैं और कहते हैं कि मैं तुम दोनों को, अर्थात राम और लक्ष्मण को, मैं तुम दोनों को कुछ विद्याएँ सिखाना चाहता हूँ। इन विद्याओं को सीखने के बाद कोई तुम पर वार, आक्रमण अर्थात प्रहार नहीं कर सकेगा। उस समय भी नहीं जब तुम नींद में रहोगे। अगर तुम नींद में भी रहोगे तो जो मैं तुम्हें विद्याएँ सिखाने जा रहा हूँ उस पर क्या है, उस समय तुम पर कोई भी वार नहीं कर सकेगा, अर्थात तुम पर कोई भी आक्रमण नहीं कर सकेगा। राम और लक्ष्मण नदी में मुंह हाथ धोकर लौटे, महर्षि के निकट आकर बैठे। विश्वामित्र ने दोनों भाइयों को बला अतिबला नाम की विद्याएं सिखाई। उसके बाद राम और लक्ष्मण नदी में हाथ मुंह धोने चले गए और वहाँ से हाथ मुंह धोकर महर्षि के निकट आकर बैठ गए। महर्षि ने दोनों भाइयों को अर्थात राम और लक्ष्मण को बला अतिबला नाम की विद्याएं सिखाई। बेटा आप लोगों से पूछा जा सकता है कि विश्वामित्र ने राम और लक्ष्मण को कौन सी विद्याएं सिखाई, तो आप लोग क्या बताएंगे? बला और अतिबला नाम की विद्याएं सिखाएं। रात में वे लोग वहीं सोए, तिनकों और पत्तों का बिस्तर बनाकर। नींद आने तक महर्षि उनसे बात करते रहे। उसके बाद रात में सोने के लिए उन्होंने तिनकों और पत्तों का बिस्तर बनाया और वहीं वे लोग सोए और जब तक नींद नहीं आई महर्षि महर्षि राम और लक्ष्मण से बातें करते रहे। सुबह हुई, यात्रा फिर शुरू हुई। मार्ग वही था सरयू नदी के किनारे किनारे। जब सुबह हुई तो इन्होंने फिर यात्रा अपना शुरू कर दिया सीधा आश्रम जाने के लिए, और रास्ता वही था सरयू नदी के किनारे किनारे। चलते चलते वे एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ दो नदियाँ आपस में मिलती थी। उस संगम की दूसरी नदी गंगा थी। महर्षि अब भी आगे चल रहे थे, लेकिन एक अंतर आ गया था। राम लक्ष्मण अब दूरी बनाकर नहीं चलते थे, महर्षि के ठीक पीछे थे ताकि उनकी बातें ध्यान से सुन सके। रास्ते में पड़ने वाले आश्रमों के बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में, वृक्षों और वनस्पतियों के संबंध में स्थानीय इतिहास उसमें शामिल होता था। उसके बाद दोनों राजकुमार न महर्षि के साथ चलते रहे और वहाँ पहुँचे जहाँ दो नदियाँ आपस में मिलती थी। उस संगम की दूसरी नदी का नाम क्या था? गंगा था। महर्षि अब भी आगे चल रहे थे, लेकिन अब एक अंतर आ गया था। दोनों राजकुमार अब महर्षि के दूरी बनाकर नहीं चलते थे, ठीक उनके पास मतलब पीछे थे। महर्षि आगे थे और ठीक पीछे राम और लक्ष्मण भी चलते थे ताकि उनकी बातों को ध्यान से सुन सके। वहाँ के आश्रमों के बारे में, वनस्पतियों के बारे में और वहाँ का जो भी इतिहास हो उसके बारे में वो जान सके।
आगे की यात्रा कठिन थी, जंगलों से होकर। उससे पहले उन्हें नदी पार करनी थी। रात में ऐसा करना महर्षि विश्वामित्र को उचित नहीं लगा। तीनों लोग वहीं रुक गए, संगम पर बने एक आश्रम में। अगली सुबह उन्हें, उन्होंने नाव से गंगा पार की। अब जो आगे की यात्रा थी वो बहुत ही मुश्किल भरा यानी कठिन था, क्योंकि वह जंगलों से होकर जाना था। उससे पहले उन्हें क्या करनी थी? नदी पार करनी थी। तो महर्षि विश्वामित्र को रात में यात्रा करना उचित नहीं लगा, तो उन्होंने वहीं रुकने का मतलब आदेश कर दिया कि आज हम लोग यहीं रुकेंगे। और उसी संगम पर एक आश्रम था और उन्होंने उसी आश्रम में विश्राम किया और अगली सुबह वे नाव से गंगा को पार किए। नदी पार जंगल था, घना दुर्गम। सूरज की किरणें धरती तक नहीं पहुँचती थी। इतना घना वह डरावना भी था। हर ओर से झिंगुरों की आवाज़, जानवरों की दहाड़, कर्कश ध्वनियाँ। राम और लक्ष्मण को आश्वस्त करते हुए महर्षि ने कहा, ये जानवर और वनस्पतियाँ जंगल की शोभा हैं, इनसे कोई डर नहीं है। असली खतरा राक्षसी ताड़का से है, वह यहीं रहती है। तुम्हें वह खतरा हमेशा के लिए मिटा देना है। जैसे ही वह वो लोगों ने नदी को पार किया तो उन्हें एक बहुत ही घना और दुर्गम मतलब बहुत ही डरावना जंगल दिखाई दिया, जहाँ पे क्या होती थी, सूरज की रोशनी धरती पर नहीं पहुँच पाती थी, क्योंकि हर ओर क्या थी, झिंगुरों की आवाज़ आती थी। और वह जंगल जो था बहुत ही डरावना था, जानवरों की दहाड़ रहती थी, हमेशा कर्कश ध्वनियाँ सुनाई देती थी। राम और लक्ष्मण को महर्षि ने आश्वस्त करते हुए कहा कि ये जानवर और वनस्पति क्या हैं, जंगल की शोभा है, क्योंकि जंगल में पेड़ पौधे, जानवर, पशु पक्षी यही सब रहते हैं ना बेटा। तो वो कहते हैं कि ये जानवर और वनस्पतियाँ क्या हैं, ये जंगल की शोभा है, इनसे तुम्हें डरने की कोई बात नहीं है। असली खतरा किससे है, राक्षसी ताड़का से है, और तुम्हें उसका अंत करना है, मतलब यह खतरा तुम्हें हमेशा के लिए मिटा देना है। ताड़का के डर से कोई उस वन में नहीं आता था, जो भी आता ताड़का उसे मार डालती, अचानक आक्रमण कर देती। उसका डर इतना था कि उस सुंदर वन का नाम ताड़का वन पड़ गया था। ताड़का के डर से उस जंगल से कोई नहीं गुजरता था। अगर कोई जाता भी था तो ताड़का क्या करती थी, अचानक उन पर हमला कर देती थी और उन्हें मार डालती थी। उसका डर इतना था कि वो जो जिस वन का नाम सुंदर वन था, लेकिन इसके डर की वजह से उस वन का नाम क्या पड़ गया था, ताड़का वन।
राम ने महर्षि की आज्ञा मान ली, धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाई और उसे एक बार खींचकर छोड़ा। इतना ताड़का को क्रोधित करने के लिए बहुत था। टंकार सुनते ही क्रोध से बिलबिलाई ताड़का गरजती हुई राम की ओर दौड़ी। दो बालकों को देखकर उसका क्रोध और भड़क उठा। जब महर्षि ने कहा कि तुम्हें उसका अंत करना है तो राम ने उनकी आज्ञा मान ली और क्या किया, धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाई और उसे एक बार खींच के छोड़ दे रहा छोड़ दिया। इतना ताड़का के लिए क्रोधित करने के लिए बहुत था। टंकार सुन सुनते ही क्रोध से बिलबिलाई ताड़का गरजती हुई राम की ओर दौड़ी। जब उन उसने दो बालक को वहाँ देखा तो उसका क्रोध क्या हो गया और भड़क उठा। जंगल में जैसे तूफान आ गया। विशालकाय पेड़ कांप उठे, पत्ते टूटकर इधर उधर उड़ने लगे, धूल का घना बादल छा गया, उसमें कुछ दिखाई नहीं पड़ता था। फिर ताड़का ने पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। राम ने उस पर बाण चलाए, लक्ष्मण ने भी निशाना साधा। ताड़का बाणों से घिर गई। राम का एक बाण उसके हृदय में लगा, वह गिर पड़ी, फिर नहीं उठ पाई। अब इसके बाद जैसे जंगल में तूफान आ गया, जब ताड़का उन दोनों बालकों को देखी, राम और लक्ष्मण को, तो उन उसका क्रोध क्या हो गया और अधिक बढ़ गया, वो उन पर भड़क उठी। तो जैसे लगा कि जंगल में क्या हो गया है, तूफान आ गया है। जो बड़े बड़े पेड़ थे वो भी क्या हो गए, कांप उठे, पत्ते टूट कर इधर उधर क्या हो गए, उड़ने लगे। धूल का घना बादल छा गया, मतलब चारों तरफ धूल से बादल क्या हो गए, छा गए, उसमें वहाँ कुछ भी दिखाई नहीं देता था। फिर ताड़का ने क्या किया, उन दोनों पर पत्थर बरसाने लगे। तो राम ने उस पर बाण चढ़ाए और लक्ष्मण ने भी निशाना क्या किया था, साध लिया था उस पर चलाने के लिए। अब इस तरह से ताड़का चारों तरफ से बाण से घिर गई। तब राम ने एक बाण ऐसा चलाया जो जाके सीधे ताड़का के हृदय में लगा और वह गिर पड़ी और फिर दोबारा नहीं उठी। उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। विश्वामित्र बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने राम को गले लगा लिया। उन्होंने दोनों राजकुमारों को सौ तरह के नए अस्त्र शस्त्र दिए, उनका प्रयोग करने की विधि बताई, उनका महत्व समझ समझाया। जब ताड़का का वध राम ने कर दिया तो विश्वामित्र बहुत ही खुश हुए और जाके उन्होंने राम को गले लगा लिया और दोनों राजकुमार अर्थात लक्ष्मण राम और लक्ष्मण को सौ तरह के नए अस्त्र और शस्त्र दिए और उनका कैसे प्रयोग करना है उसकी भी उनको विधि समझाई और उनके महत्व के बारे में, उन अस्त्र और शस्त्र के महत्व के बारे में महर्षि ने राम और लक्ष्मण को समझाया। इसके आगे की कहानी को हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को सब समझ में आया होगा। धन्यवाद।